नमस्कार, मैं कुंदन सिंह TVL Coaching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम क्लास टेंथ class 10th विषय हिंदी और पाठ जो है सात पाठ है, जिसका नाम है परंपरा का मूल्यांकन, जो कि एक निबंध है। इस पाठ का हम पूरा परिचय पढ़ेंगे। इस पाठ के लेखक है रामविलास शर्मा जी। तो इस तरह आपको याद रखना पड़ेगा, पूछेगा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में कि परंपरा का मूल्यांकन क्या है, तो निबंध है। पूछेगा क्वेश्चन कि परंपरा का मूल्यांकन क्या है, तो निबंध है। और परंपरा का मूल्यांकन पाठ के लेखक कौन है, तो रामविलास शर्मा जी पर आपको टिक करना होगा। यह जो है बिहार बोर्ड के अनुसार कक्षा टेंथ विषय हिंदी पाठ सात, जिसका नाम है परंपरा का मूल्यांकन, पाठ से संबंधित वीडियो है। इस वीडियो पर आप अंत तक बने रहिए और इस वीडियो से लाभ उठाइए। कितना अच्छा ढंग से रामविलास शर्मा जी ने इस पाठ को लिखा है, परंपरा का मूल्यांकन को लिखा है। ऐसे तो सभी बच्चे निबंध लिखते हैं, लेकिन निबंध लिखने की भी एक कला होती है। तो इस तरह हम शुरू करते हैं इस पाठ को। परंपरा का मूल्यांकन यह पाठ एक निबंध है जिसके लेखक थे रामविलास शर्मा जी। इन्होंने इस पाठ में क्या लिखा है हम पढ़ते हैं। जो लोग साहित्य में युग परिवर्तन करना चाहते हैं, जो लकीर के फकीर नहीं हैं, जो रूढ़ियाँ तोड़कर क्रांतिकारी साहित्य रचना चाहते हैं, उनके लिए साहित्य की परंपरा का ज्ञान सबसे अधिक आवश्यक है। मतलब जो लोग जो लोग आवश्यकता से हटकर कुछ करना चाहते हैं, जो समाज के लिए सहानुभूति देना चाहते हैं, उन लोगों के पास साहित्य की परंपरा का ज्ञान होना अति आवश्यक है। यदि उनके पास ज्ञान होगा ना, जानकारियाँ होगी, तो ही वे लोग क्या कर पाएंगे, खोज कर पाएंगे, हमको सभी प्रकार के संसाधन को दिला पाएंगे। जो लोग समाज में बुनियादी परिवर्तन करके वर्गहीन शोषण मुक्त समाज की रचना करना चाहते हैं, वे अपने सिद्धांतों को ऐतिहासिक भौतिकवाद के नाम से पुकारते हैं, जो महत्व ऐतिहासिक भौतिकवाद के लिए इतिहास का है का ही है। मतलब जो लोग वर्गहीन शोषण मुक्त समाज को मतलब आगे ले, ले जाना चाहते हैं, जो लोग अति पिछड़ा श्रेणी के जो लोग हैं, जो बीपीएल में आते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन में आते हैं, गरीबी रेखा से नीचे जो लोग आते हैं, उन लोगों को उनका हक दिलवाना चाहते हैं, तो उनको साहित्य का ज्ञान होना अति आवश्यक है, उन्हें परंपरा का मूल्यांकन होना अति आवश्यक है। ऐसा लेखक जी का मानना है और हम इनके मान से, हम इनके सोच से सहमत हैं, क्योंकि इनका बहुत अच्छा सोच है। यदि आप समाज का कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो आपके पास सभी प्रकार का परंपरा का मूल्यांकन होना चाहिए, आपके पास साहित्य का ज्ञान होना चाहिए, तो ही आप उन लोगों के लिए कुछ कर पाएंगे, नहीं तो आप कर नहीं पाएंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं। वही आलोचना के लिए साहित्य की परंपरा का है। साहित्य की परंपरा के ज्ञान से ही प्रगतिशील आलोचना का विकास होता है। प्रगतिशील आलोचना के ज्ञान से साहित्य की धारा मोड़ी जा सकती है और नए प्रगतिशील साहित्य का निर्माण किया जा सकता है। यदि आप पुराने ज़माने के इतिहास को, पुराने ज़माने के रिकॉर्ड को तोड़ना चाहते हैं तो आपको उससे बेहतर करना होगा, तब जाकर आपका नाम उससे आगे आएगा, नहीं तो आपका नाम उस लिस्ट में शामिल नहीं होगा। प्रगतिशील आलोचना किन्हीं अमूर्त सिद्धांतों का संकलन नहीं है, वह साहित्य की परंपरा का मूर्त ज्ञान है और वह ज्ञान उतना ही विकासमान है जितना साहित्य की परंपरा। इसलिए साहित्य की परंपरा का महत्व काफ़ी है हमारे समाज में। तो इस तरह आप यदि इस वीडियो को पूरा देखते हैं और हमारी बातों को सुनते हैं तो इस पाठ से संबंधित जो भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे उस प्रश्न को आप आसानी से बना पाएंगे। यदि आप इस पाठ को बढ़िया से समझ नहीं पा रहे तो आप इसको दो बार तीन बार सुनिए, क्योंकि देखिए आपका जो 10th क्लास का हिंदी है और इसमें जो भी कहानियाँ है, जो भी निबंध है, जो भी जीवनी है, थोड़ा सा हार्ड लैंग्वेज में दिया हुआ है, थोड़ा सा कठिन भाषा में है। यदि आप उसको बार बार सुनिएगा तो वो आसान लगने लगेगा। ये छोटे बच्चे की यह जो कहानी है, छोटे बच्चा का कहानी का किताब का कहानी नहीं है कि एक राजा था, एक रानी थी, दोनों मर गए, ख़त्म कहानी। कुछ इस तरह थोड़ी ना है कि आप इसको पढ़िएगा समझ में आ जाएगा। इस पर मंथन करना पड़ेगा, सोच विचार करना पड़ेगा, तब जाके आपको समझ में आएगा। इस तरह आप इसको समझ पाइएगा और इस पाठ से संबंधित जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे उस प्रश्न में आप अच्छा स्कोर कर पाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आगे। साहित्य की परंपरा का मूल्यांकन करते हुए सबसे पहले हम उस साहित्य का मूल्य निर्धारित करते हैं जो शोषक वर्गों के विरुद्ध श्रमिक जनता के हितों का प्रतिबंधित करता है। मतलब जिन लोगों को शोषित किया जा रहा है, जो लोग श्रमिक हैं, मजदूर हैं, उनका हक मारा जा रहा है, उनको हम हक कैसे दिलवाएं, इसके लिए हमारे पास, हमारे पास हिम्मत होना अति आवश्यक है। हम हिम्मत करेंगे तो ही तो हम आ, सरकार के खिलाफ आवाज़ उठा पाएंगे, तभी तो मजदूरों को, श्रमिकों को और गरीबी रेखा से नीचे जो लोग हैं उनको उनका हक मिल पाएगा। मतलब समाज में जो लोग हैं वो आवाज़ नहीं उठा पा रहे हैं, जिसके कारण मिडिल क्लास फैमिली को या फिर बीपीएल में जो लोग हैं उनको काफ़ी कठिनाइयाँ हो रही है और कोई काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है।
इसके साथ हम उस साहित्य पर ध्यान देते हैं जिसकी रचना का आधार शोषित जनता का श्रम है और यह देखने का प्रयत्न करते हैं कि वह वर्तमान में जनता के लिए कहाँ तक उपयोगी है। आज तो श्रमिकों का कुछ उनका हल्का फुल्का हक दिया जा रहा है, लेकिन आज से पचास साठ साल पहले श्रमिकों को उनका हक मिलता ही नहीं था। उनके श्रम श्रम के आधार पर उनको सिर्फ भोजन मिलता था, रुपया पैसा नहीं मिलता था, अच्छा अच्छा पोशाक नहीं मिलता था। लेकिन आज तो उनको अच्छा सा रुपया पैसा दिया जाता है जिससे वह कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी आज भी थोड़ा बहुत शोषण होता है श्रमिक श्रमिक में जो लोग होते हैं उनका, और उसका उपयोग किस तरह हो सकता है। इसके अलावा जो साहित्य सीधे संपत्तिशाली वर्गों की देखरेख में रचा गया है और उनके वर्ग हितों को प्रतिबिंबित करता है, उसे भी परख कर देखना चाहिए कि यह अभ्युदयशील वर्ग का साहित्य है या हास्यमान वर्ग का है। यह स्मरण रखना चाहिए कि पूरे समाज में वर्गों की रूपरेखा कभी बहुत स्पष्ट नहीं रही, जहाँ पूंजीवाद का यथेष्ट विकास हो गया है। वही यह संभावना होती है कि संपत्तिशाली या संपत्तिहीन वर्ग एक दूसरे के सामने पूरी तरह विरोधी बनकर खड़े हैं। मतलब जो लोग पूंजीपति हैं, जिनके पास आवश्यकता से अधिक धन है, वे लोग अपने में गरीबों को नहीं लगाते हैं। यदि आपके पास धन है तो हम आपसे संबंध करेंगे, हम आपसे दोस्ती करेंगे, और यदि आपके पास धन नहीं है तो आप हमारे नज़र में बहुत नीच श्रेणी के व्यक्ति हैं, आप हमसे दूर ही रहे तो अच्छा होगा। यानी दोनों में भेदभाव होता है, अमीरी गरीबी में काफ़ी भेदभाव होता है। पुराने साहित्य में वर्ग हित साफ साफ टकराते हुए दिखाई दे, इसकी संभावना कम होती है। सभ्यता के अनेक तत्वों की तरह साहित्य में भी ऐसे तत्व होते हैं जो विरोधी वर्गों के काम आते हैं। आग जलाकर खाना पकाना मानव सभ्यता का सामान्य तत्व बन गया है। कल कारखानों में भाप और बिजली से चलने वाली मशीनों का उपयोग समाजवादी व्यवस्था में होता है और पूंजीवादी व्यवस्था में भी होता है। सभ्यता का यह हर स्तर वर्ग युद्ध नहीं होता। इसी तरह साहित्य का हर स्तर संपत्तिशाली वर्गों के हितों में बंधा हुआ नहीं रहता। कुछ नियम जो है मतलब अमीरी को प्रभावित करते हैं तो कुछ नियम गरीबी को भी प्रभावित करते हैं, लेकिन अधिकांश जो प्रभावित होते हैं गरीब लोग ही प्रभावित होते हैं, अमीर लोग ज़्यादा प्रभावित नहीं होते हैं। साहित्य की इस व्यापकता को स्वीकार न करना वैसे ही है जैसे समाजवादी व्यवस्था में बिजली का उपयोग न करना, ठीक है, मतलब बिजली है उसका उपयोग न करना, ठीक है, क्योंकि इसका आविष्कार पूंजीवादी समाज में हुआ था और उसका उपयोग भी पूंजीपति ने अपने हित में ही किया था। मतलब सबसे पहले जो बिजली घरों में गई थी वह अमीर लोगों के घर में ही बिजली गई थी, उसके बाद गरीबों को मिला, ठीक है। मतलब जो भी सुख सुविधा होता है वह हमारे देश में पहले अमीरी को मिलता था, उसके बाद गरीबों लोगों को मिलता था। यानी आज भी यदि देखा जाए।
यदि आज भी देखा जाए तो जो कोरोना का टीका लगा है, अधिकांश पूंजीपति वर्ग के लोगों को लगा है, उसके बाद निम्न श्रेणी के लोगों को लगा है, आप देख सकते हैं। साहित्य मनुष्य के संपूर्ण जीवन से संबंध है। आर्थिक जीवन के अलावा मनुष्य एक प्राणी के रूप में भी अपना जीवन बिताता है। साहित्य में उसकी बहुत सी आदिम भावनाएं प्रतिफलित होती है, ठीक है, जो उसे प्राणी मात्र से जोड़ती है। इस बात को बार बार कहने में कोई हानि नहीं है कि साहित्य से हमको जुड़े रहना चाहिए, साहित्य से हमको जुड़े रहना चाहिए, ठीक है। मतलब इस पाठ में हमको अपने साहित्य के बारे में, अपने अपने परंपरा के बारे में पढ़ना है। यदि आप यदि चाहते हैं इस पाठ से संबंधित पूरा वीडियो देखने के लिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम इसके लिए आपको पूरा वीडियो बनाएंगे और आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।